हलो दोस्तों मैं कार्डिफ सीटी सेंटर में मौजूद हूँ और मैश है आज बाकिस्तान का इंगलंड के साथ यहां दूसरा और वेदर की सुरतिहाल आपके सामने आए इस वक्त भी बारिश हो रही है और हमारा रुख है स्टेडियम की तरफ तो बारिश जो है वो यहां पर लोकल टाइम जो है उसमें एक से दो बज़े तक बारिश की प्रेडिक्शन है अब एक से दो बज़े तक बारिश अकर रहती है तो उसके बाद फिर ग्राउंड को खुश्क भी करना है और ग्राउंड को खुश्क करके उसको खेलने के काबल भी बनाना है और यह जो इस वक तक बारिश हो रही है यह तक्रीबन पिछले मेरा ख्याल है कि चार घंटे से हो रही है यह देखिए यह कार्डिफ की सड़कें है यह कार्डिफ बुलिवार्ड है और यह सुरतिहाल है इस सुरतिहाल है और मैं स्टेडियम की तरफ जा रहा हूं बारिश के हलाद आपके सामने हैं सोफिया गार्डन यह मेरे सामने आ गया है इसके बहाइंड किरकट स्टेडियम है और जिस तरह की बारिश लगी वी है इस तरह में तो मैच काईनकाद बिलकुली मुश्किल है लेकिन क्योंकि ये बारिश थम जानी है as per weather retard यह जो बारिश का सिसला है यह हो хотя गरीबन अगले देड़े घंटे में देड़ से दो घंटे में तो अगले देड़ से दो घंटे में बारिश खतम होती है फिर सोफिया गार्डन क्रिकट फील्ड को खुश करने के जतन किये जाएंगे और उसके बाद मैश का इनकाद मुम्किन होगा अभी बहुत टाइम पड़ा हुआ है और अभी यहां बरतानिया में बारा बज़े भी नहीं बज़े हैं दोपैर के अभी अर्ली मोर्निंग सुबा है और अगले दो खेंटे तक बारिश का यह सिल्सना जारी रहना है उसके बाद जाके यह बारिश वैदर रिडार के हिसाब से खतम होनी है और मैं भी इसी बारिश में चल रहा हूं और हुटीज निकली भी है लोगों को आप देख रहे हैं ठंड का महौल है और इस ठंड के महौल के अंदर मौसम की जो सुरतिहाल है वो कुछ अच्छी नहीं है आप यह देख सकते हैं कि बारिश ने अपना फुल रंग दिखाया हुआ है और यह मैं सोफिया गार्डन के कॉर्णर के तरफ आगे हूं यह शेहर की सुरत हाल है सो आइ होप सो के ग्राउंड जो है वो खुश्क कर दी जाएगी और ग्राउंड खुश्क हो के तो मैच होगा लेकिन जिस तरह की बारिश अभी कि इस वक्त है इसमें तो बजायर आपको मुश्कल दिखाई दे रहा है लेकिन मैच होगा इसलिए होगा क्योंकि यह बारिश खतम होनी है कि दो घंटे में और मैं जब सिटी सेंटर से निकल के तो मैं यहां सोफिया गार्डन आगे आपको सोफिया गार्डन दिखाता हूं कि स्टेडियम का नाम सोफिया गार्डन क्यों है और यह जो सोफिया है इसको गार्डन क्यों गहते है कितना खुबसूरत यह वाग है यह मैं प्रिज ताप लो एक दफार और इसके बाद पिर आपको मैं भीखाता हूं कि सोफिया गार्डन कितना खुबसूरत जगा है बार पाकिस्तान को यह मैच खैर पूरा खिलना चाहिए कि कम बेक करना चाहिए सिरीज में हलात पतलें टीम के यह देखिए यह सुफिया गार्डन की चील है और यह देखें गोरे जा रहे हैं चिल मारे हैं अजया फिकर नफाका एशकर काका वला हिसाब है यह ऐसे चिलू में यह स्टेडियम को यह जा रही है चिलू में मौज मस्तिया कर रहे हैं इनको नहीं पता कि सुप्रीम कोड के अंदर कौन सा केस लगा हुआ है इनको नहीं पता महंगाई कितनी है है यहां पर इंफलेशन महंगाई है लेकिन इनके वुह हमारे मसायल नहीं हैं जो हम पाकिस्तानियों के मसायल थेयन फाइनली हम आ गहें जो फया कारण में यह है तब्रशके मादर्स हैं आप काड़िफ आयं और सोफया काड़न आहें्स आए तो ऐसा नहीं और सपए यह स्टेडियम जाने का भी रास्ता है और यहां से लोग वॉक करते हैं सुबह तफ्री करते हैं तो यह जील के साथ साथ आपने सोफिया गारन को देखने होता है यह यहां से देखिए हैं पिलकल शेहर के किनारे के साथ साथ ही यह खुबसूरत पार्क कहलो बाव कहलो इसका कोई जोड़ नहीं है इसकी खुबसूरती का और यह स्टेडियम हमारा सामने है है कि सो कि सैक्लिंग ट्रैक भी है कि यहां कि एक्सरसाइज भी लोग कर रहे होते हैं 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 एंट फ्री लगा के भाग दोड़ की जारी होती है अब वे लोगों को को फिकर नहीं है वाई कि अब कि साउथ इस्या में क्या हो रहा है साउथ इस्या में इस वक्त कर्मी यहां वैदर कंडिशन देखें अब बारिश रुक गई है लोगों ने शुरू से जोइन किया अब तक उन्होंने बारिश से मेरे साथ ट्रैवल स्टार्ट किया और यहां बारिश खता हो चुकी है सो स्टेडियम की हदूद आ शुकी है तो बाकी फर्दर आपको स्टेडियम से जाकर अपडेट करता हूँ कैसा लगा आपको सोफिया गारडन ऐसा लग रहे ना मेरे अब साथ चल रही हो कि असामने एक खुब सुरत बिज्जे चलो वहां तक आपको दिखा देता हो मुफ्त में वो स्टेडियम के टावर दिखाई दे रहे हैं वह सामने स्टेडियम के टावर है फुलर नाइट टावर और बारश रुग गई है हमारे चलते चलते ही बारश यह ब्रिज जग रहे हैं अश्म यार शहर के अंदर उन्होंने कैसे कैसे पार्क अपने शहरियों के लिए बना रखे हैं यह देखिए फिजां के पत्ते जड़ेवें हूं कि सैड़ और सोहनी हवार चल रही है यहां पर यह देखिए यह रीवर है इसको पता नहीं कनाल कहते हैं पता नहीं क्या कहते हैं यह उसका खुबसूरत ब्रिज देखो आप क्या बात है इनकी अफादा करते हैं अपने चीज़ों की क्याँ कामें जड़ेंन आपने बात草 प्रेचे मिरेगा Cum